बॉली विडेक्टिर कुनाल खेमू के साथ हाल ही में एक ऐसा हाथसा हुआ जिसकी चर्चा हर तरफ हो रही है एक स्टार होने के बावजूद कुनाल के साथ सड़क पर सरयाम बत्तमीजी हुई है खुद कुनाल ने ही सोशल मेडिया के जरिये अपने साथ हुईज बुरे बरताब की जानकारी फैंस को दी है कुनाल ने अपने ट्वीटर अकाउंट पर एक पोस्ट शेर किया है जिसमें उन्होंने बताया कि वो आज सुभा नौ बजे अपनी पत्नी सोहा और बेटी इनाये के साथ नाश्ता करने बाहर जूहुद जा रहे थे तब ही रास्ते में एक शक्स ने उनके साथ बत्तमीजी की तब रास्ते में कार ड्राइबर पागलों की तरह गाड़ी चला रहा था वह बार बार हॉन मार रहा था साथ ही वह ओवर टेक करने की कोशिश भी कर रहा था उसने मेरी गाड़ी के आगे अचानक ही अपनी और उसने हमें कई बार मिडल फिंगर दिखाई और साथ ही गालियां भी दी अक्टर ने उस शक्स की गाड़ी और उसकी नमबर प्लेट की तस्वीर शेयर करते हुए मुंबई पुलिस से इस मामले में सक्ट एक्शन लेने की मांग की जिसके बाद पुलिस ने इस मामले में एक्शन भी लिया है जिसके लिए कुनाल ने उनका धन्यवाद किया हलाकि कुनाल ऐसे पहले सेलेब्रिटी नहीं है जिनके साथ पब्लिक प्लेस पर ऐसे बरताव हुआ हो कुनाल से पहले भी कई ऐसे स्टार्स रहे हैं जिनके साथ सरयाम लोगों द्वारा बुरा बरताव हो चुका है आईए बताते हैं आपको इनहीं सेलिप्स के बारे में सबसे पहले बात करेंगो एक खिलाडी अक्षे कुमार की अक्षे जब एक इवेंट में पहुँचे थे तब वहां एकठा भीर ने उनके साथ तस्वीर क्लिक करवाने के लिए धक्का मुकी करना शुरू कर दिया था वहां मौजूद गार्ड्स अक्षे की सुरक्षा कर रहे थे लेकिन उसी वक्त एक आपमी ने उनका चेहरा पकड़ कर खींच दिया था जिसके बाद अक्षे ने उस शक्स की गुस्से में पिटाई कर दी थी अगला नाम है देसी गर्ल प्रियंका चोपड़ा का जब प्रियंका फिल्म अंजाना अंजानी की शूटिंग कर रही थी तो एक फैन ने जबरदस्ती प्रियंका का हाथ पकड़ने की कोशिश की थी तब प्रियंका ने उसे बार-बार मना किया लेकिन उसने नहीं मानने पर प्रियंका ने उसे ज़ोरदार थपड़ जड़ दि वो पुने में एक जूली स्टोर का उदगाटन करने पहुंची थी तब उनके साथ भीड में मौजूद एक आदमी ने गलत बरताव किया था सोनम कपूर एक्ट्रस सोनम कपूर के साथ भी एक ऐसी हरकत हो चुकी है फिल्म राजना के प्रमोशन के वक्त एक शक्स ने सोनम कपूर को गलत तरीके से चुआ था तब उनके कोस्टार धनुष ने उनकी मदद की थी वालिविट की रजजो सोनाक्षी सिनहा के साथ तो पब्लिक प्लेस में ऐसी हरकत होई कि वो रोने ही लग गई थी एक शक्स ने साल 2010 में उनके उपर भद्दे कोमेंट्स किये थे उस वक्त सुनाक्षी एक इवेंट के लिए साथ मुंबई के मंतुराले के पास गांधी नगर मैदान में गई थी